बड़ी खबर किसानों के संघर्ष की जीत बैक फूट पर आई केंद्र सरकार। बड़ी खबर किसानों के संघर्ष की जीत हो गई है बैक फूट पर आई केंद्र सरकार। बड़ी खबर किसानों के संघर्ष की जीत बादल पत्रलेक ने भी इसका स्वागत किया है। साथियों हमारी सरकार किसानों के कल्याण के लिए खास कर छोटे किसानों के कल्याण के लिए देश के क्रसी जगत के हित में देश के हित में गाउं गरीब के उजवल भविश्य के लिए पूरी सत्य निष्ठा से किसानों के प्रती पूर्ण समर्प्रभाव से नेक नियत से ये कानून लेकर आई थी। लेकिन इतनी पवित्र बात पूर्ण रुप्षे शुद्ध किसानों के हित की बात हम अपने प्रयासों के बावजूत कुछ किसानों को समझान नहीं पाए बले ही किसानों का एक वर्ग ही विरोध कर रहा था लेकिन फिर भी ये हमारे लिए महत्वपूर्ण था कृषी अर्थसात्रियों ने वैज्याकिनिकों ने प्रगतिशिल किसानों ने भी उन्हें कृषी कानूनों के महत्व को समझाने का भड़पूर प्रयास भी किया हम पूरी विनम्रता से खूले मन से उन्हें समझाते रहें अनेक माध्यमों से व्यक्तिगत और सामुहिक बात्चित भी लगातार होती रही है हमने किसानों की बातों का उनके तर्क को समझने में भी कोई कोर कसर बाकी नहीं छोड़ी कानून के जिन प्रावधानों पर उन्हें एतराज था सरकार उन्हें बदलने के लिए लिए भी तैयार हो गई दो साल तक हमने इन कानूनों को सस्पेंट करने का भी प्रस्ताव दिया इसी दोरान ये विशेम माननी ये सर्वोचे नहाले के पास भी चला गया ये सारी बाते देश के सामने है इसलिए मैं इनके अधिक विस्तार में नहीं जाओंगा साथ क्यों मैं आज देश वास्यों से ख्षमा मागते हुए सच्चे मन से और पवित्र रदे से कहना चाहता हूँ कि शायद हमारी तपस्या में ही कोई कमी रही होगी जिसके कारण दिये के प्रकास जैसा सत्य कुछ किसान भाईयों को हम समझा नहीं पाए आज गुरु नानक देवजी का पवित्र प्रकाश परव है यह समय किसी को भी दोस्त देने का नहीं है आज मैं आपको पुरे देश को यह बताने आया हूँ कि हमने तीन कुरुषी कानूनों को वापस लेने का रिपील करने का निर्ने लिया है इस महिने के अंत में शुरू होने जा रहे है संसत्सत्र में इसी महिने में हम तीन कुरुषी कानूनों को रिपील करने की संविधानिक प्रक्लिया को पूरा कर देंगे साथियो मैं आज अपने सभी अंदोलन रत किसान साथियों से आगर कर रहा हूँ आज गुरु परव का पवित्र दीन है अब आप अपने अपने घर लोटे अपने खेत में लोटे अपने परिवार के बीच लोटे आईए एक नई शुरुवात करते हैं नए सिरे से आगे बढ़ते हैं क्या हूभ कर दो झाल